नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के चैनल में। मार्केट का एनालिसिस करेंगे दोस्तों कल के लिए। कल है तारीख आपकी एट्थ ऑफ मई, दिन रहेगा आपका वेडनेसडे का, तो यानी कि कल है शायद BANKNIFTY की एक्सपायरी, शायद क्या कल BANKNIFTY की एक्सपायरी है। ठीक है, सबसे पहले सबको बधाई, जो जो हमने प्रिडिक्शन किए, जैसे जैसे हमने सोचा मार्केट की चाल रहेगी, मार्केट वैसा ही चला। कल के दिन आपके साथ ये चार्ट शेयर किया था, ठीक है, कि ये इधर कहीं जाके नीचे की तरफ फॉल देना चाहिए सेवन्थ ऑफ मे के लिए, है ना। ये तो ये चैनल आपके सामने मैं दोबारा भी चार्ट पे ड्रॉ करता हूँ। ये रहा same channel, same chart pattern आपके सामने ड्रॉ है। ये यहाँ से कहीं जाएगा नीचे की तरफ, इधर लो लगाएगा, यही आपके साथ डिस्कस था कल। यहाँ पे कहीं पे ये टारगेट है हमारा, और अब अगर आप चार्ट को देखेंगे तो यही लो क्या कहते हैं बना हुआ है मार्केट में, ठीक है, और ये अभी तक इसी चैनल में है, ठीक है, अभी तक इसी चैनल में है। क्लोजिंग आई है 22,302। नाउ यहाँ से निफ्टी को किस प्रकार से देखना है, ठीक है, कौन से इंपॉर्टेंट लेवल रहेंगे और BANKNIFTY क्या बाई किया जा सकता है, जैसे हम डिस्कस कर रहे थे, उन सबको मैं यहाँ पे आपके सामने एनालाइज करूंगा, रखूंगा। प्लीज़ स्किप मत करिएगा, सुनोगे आधा करोगे आधा, ठीक है, समझ में भी आएगा आधा और मिलेगा तो आधा नहीं जाएगा आपकी जेब से, ठीक है। तो एक बार Disclaimer ये देख लीजिए दोस्तों, इसको पढ़ना बहुत ही ज़रूरी है, शुभ है, मैंडेटरी है, बिना इसको पढ़े आप मेरी वीडियो पे आगे ना बढ़े आज, ठीक है दोस्तों। जैसे कि आप दोस्तों एक देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके साथ चलूँगा डेली चार्ट पे। डेली चार्ट पे क्या है, आप तीन दिन लास्ट के थ्री डेज पे नज़र डालिए, मार्केट सही तरीके से गिर रहा है 22,790 के आसपास से। आज जो हमने लो देखा है 22,230। एंड टेलीग्राम पे आपके साथ मैंने मैसेज शेयर किया था, एक अपडेट शेयर की थी कि फर्दर अगर डाउनवर्ड ट्रेंड करना है, ये 12:37 पीएम इसका टाइमिंग है, नेक्स्ट डाउनवर्ड जर्नी 22,175 क्लिक होना चाहिए और 22,225 उस दिन ट्रिगर नहीं होना चाहिए वापस, ठीक है। तो दोबारा से मैं चार्ट पे आता हूँ, आपके साथ चीज़ें शेयर करता हूँ। यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे दोस्तों तो आवरली चार्ट पे एक चीज़ आपको दिखेगी। वो आवरली चार्ट पे चीज़ क्या दिखेगी, निफ्टी को आप ज़रा ध्यान से देखिएगा, ठीक है। एक बहुत बढ़िया ब्रेकडाउन आया था निफ्टी में, यहाँ से ये लेवल है 22,300 और हम गए थे कहाँ पे, इक्कीस हज़ार सेवन सेवन सेवन, एक बार देख लेते हैं ना कितना लो था, सेवन एट्टी टू, मेरे को तो जहाँ तक याद है ट्रिपल सेवन था कितना, चलिए जो भी है, ठीक है, 21,780 के आसपास ये लो था, यहाँ से गिरे थे, ठीक है। और जब ये जर्नी ऊपर स्टार्ट हुई, यहाँ पे मार्केट हल्का सा अटकता है, फिर ऊपर की तरफ बढ़ता है। नाउ इसने फॉल दिया ऐसे, ठीक है, और नीचे 230 जो जो मर्जी चला गया हो, इसने इसी चीज़ का सपोर्ट लिया है बाईस हज़ार तीन सौ, twenty two thousand three hundred, ये नोट करके रखिए, ठीक है। तो ब्रेकडाउन नहीं है, देखिए इतना टारगेट तो बनता था, ठीक है, बाईस तीन सौ तो इस पैटर्न को देख के, चाल को देख के, प्राइस एक्शन को देख के और फ्राइडे के गैन की लेवल की स्टडी सब मिला जुला के इतना तो दिखता था। अब इसके आगे अगर मार्केट गिरता है, ठीक है, अब इसके आगे अगर मार्केट गिरता है तो सबसे पहली चीज़ जो आपको नोट कर लेनी है, आपको सेल करना है जिस दिन ये लेवल ट्रिगर होगा। लिख लीजिए इसको। अब ये लेवल जब भी ट्रिगर हो, 11 बजे, 12 बजे या सुबह साढ़े नौ बजे, 10 बजे, वो आप उस दिन फिर 22,225 नहीं ट्रिगर होना चाहिए। आप नीचे की तरफ आएंगे इसके आसपास, ठीक है, इक्कीस नौ सौ पच्चीस, ठीक है, इस प्रकार से कुछ आपके टारगेट हो जाएंगे, या बाईस हज़ार सीधा इतना नहीं ले, सीधा तो है, एक स्टॉपेज यहाँ जरूर बनेगा बाईस हज़ार चालीस के आसपास, बाईस हज़ार पचास के आसपास, ठीक है, इसके नीचे इक्कीस हज़ार नौ सौ पच्चीस के आसपास। ये दो टारगेट तो मुझे लगता है कि आने चाहिए अगर वो नंबर ट्रिगर हो जाता है तो। छोटा सा एसएल है वहाँ से चालीस पचास पॉइंट का, और अगर एसएल हिट हो जाता है, सुन लीजिए सुन लीजिए, अगर फिर एसएल हिट हो जाता है twenty two thousand two twenty five, भाई 90% चांसेस है फिर मार्केट रिवर्स मारेगा और ऊपर की तरफ जाएगा, एटलीस्ट यहाँ तक जहाँ से आज उसने फॉल दिया है, जहाँ से आज उसने फॉल दिया है। ये लेवल है बाईस चार सौ पचास चार सौ सत्तर, ठीक है, बाईस चार सौ पचास चार सौ सत्तर। <coughs> यहाँ से फिर एक बार नीचे की तरफ ऐसे गिर सकता है। चलिए वो बात की बात है। अगर मैं पर्टिकुलर कल की दिन की बात करूं तो आपको कुछ भी नहीं करना है। अगर nifty 22,175 ना ट्रिगर करे तो कुछ नहीं करना। अगर आप सेल करना चाहते हो तो ये बियर के लिए क्लियर कट बात हो गई। नाउ कि नहीं मैं बाइंग का ट्रेड खोजूं, बाइंग कुछ हो सकती है क्या, तेज़ी कुछ हो सकती है क्या मार्केट में, ठीक है, मार्केट में तेज़ी हो सकती है, उसमें कोई दो राय नहीं है। जो इसने रिकवरी दी थी ना आज, जो इसने आज रिकवरी दी थी, आप उस लेवल को नोट करके रखो ये, ठीक है। ये खूब देखिए पंद्रह पंद्रह मिनट की कैंडल है, ये अगर इसके ऊपर निकलता है तो इंट्राडे का ट्रेड, ट्रेड बनेगा। मैं फिर कह रहा हूँ, ये, ये मत समझ लीजिएगा कि बिल्कुल मैं तेजी डिक्लेयर कर दी है भैया, इंट्राडे का ट्रेड बनेगा 22,330 के ऊपर।
इस लेवल के ऊपर, ठीक है। टारगेट आपके निकल के आ रहे हैं ये, अब ये नंबर है कौन सा वो देखना पड़ेगा, यहाँ तक आपको देखने को मिल जाएगा। हॉरिजॉन्टल लाइन ली मैंने, ये डाली, इट इज़ 400 टू 420, ये इंट्राडे ट्रेड है, ठीक है। 22,400 से लेके 22,420 एग्जिट, यही इंट्राडे ट्रेड है, 50 60 70 पॉइंट का। मेरी तरफ से तो 390 400 के आसपास ही निकल जाइएगा। इसके आगे तेज़ी करनी है कि नहीं करनी है वो डिसीज़न हम लेंगे लाइव मार्केट में, क्योंकि यहाँ मार्केट फंस जाएगा, इसके बीच में मुझे नहीं लगता मोमेंटम रहने वाला है। हाँ, ये, ये ठीक है, यहाँ पे इसके ऊपर निकले तो हमें जो पीस ट्रेड करना है वो ये ट्रेड करना है। हाँ, ऐसा भी हो सकता है कि बहुत ज़बरदस्त बाइंग हो, मोमेंटम हो, ठीक है, मैं आपको लाइव मार्केट में बता दूं। फिर क्या होगा, ये हिट करेगा 425 को, ठीक है, 425 को हिट करे आप फिर बाय कर लीजिए 470 480, आपको फिर 40-50 पॉइंट मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये पीस हम ट्रेड करेंगे जब ये क्रॉस करेगा 22,330 एंड होशियारी के साथ ट्रेड करेंगे, प्रॉफिट बुक करेंगे, 425 ट्रिगर होगा फिर एंट्री करेंगे, ठीक है। इस प्रकार से कल हमें मार्केट को देखना है, अगर मार्केट में तेजी होती है तो। सेल अब तब करना है भाई जब 22,175 क्लिक हो जाए, ठीक है, उसके नीचे होल्ड करे, सस्टेन करे, ये वर्ड मैं यूज़ ही नहीं कर रहा हूँ, उसमें कुछ हाथ नहीं लगता और आदमी बहुत सेफ हो जाता है, ठीक है। कल के दिन वीडियो बना दूंगा, मैं बोल दूंगा उसके नीचे होल्ड नहीं किया, उसके नीचे सस्टेन नहीं किया, ठीक, उससे कुछ हाथ नहीं लगने वाला। क्लिक हो जाए भैया, सेल की गाड़ी में बैठ जाइएगा। अब आ जाते हैं BANKNIFTY पे। उम्मीद आपको निफ्टी अच्छे से क्लियर होगा कि करना क्या है, है ना। अब आ जाते हैं BANKNIFTY पे। देखिए BANKNIFTY को बाई किया जा सकता है, ठीक है, 40, ये बिल्कुल इस लाइन पे सपोर्ट ले रहा है, है ना, ये इस लाइन पे यहाँ पे सपोर्ट ले रहा है, 48,200 एक बढ़िया सपोर्ट निकल के आ रहा है, इसको बाई किया जा सकता है। और अगर ये इस लाइन को क्रॉस कर, ये मैं यहाँ पे थोड़ा सा ना बताता हूँ आपको, हाँ इसलिए मैंने दोपहर को वीडियो डाली थी कहीं आप लोग बाय ना करने लग जाओ, ठीक है। ये, ये है नंबर 48,500, ये, ये जो डॉटेड लाइन है ना, इसका नंबर पर्टिकुलरली कल के लिए निकल के आ रहा है। श्योर शॉर्ट ट्रेड दे रहा हूं मैं आपको एक, ठीक है। अब देखते हैं कितना बनता है।
48,500 के ऊपर अगर आप बाय करते हैं तो आपको ढाई सौ, दो सौ से ढाई सौ पॉइंट की तेज़ी डेफिनेटली देखने को मिलेगी। 48,500 के ऊपर आप बाय करिए तो आपका टारगेट है 48,700 प्लस। ये 90% स्क्रीन पे आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर भी बाय किया जा सकता है, पूरा अच्छे से सपोर्ट पे है, आप देख सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे भी बढ़िया सपोर्ट पे है और यहाँ पे भी 48,200 एक अच्छा सपोर्ट है। तो BANKNIFTY में आप बाय करिए, 48,500 क्रॉस हो तो और दो सौ ढाई सौ पॉइंट का मजा लीजिएगा। पर यहाँ पे निकल जाना है, कहाँ पे निकल जाना है, जहाँ पे मैं लाइन खींचूंगा, ये, ये लेवल है भैया अड़तालीस सात सौ पचास। तो अब एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, तेज़ी करिए BANKNIFTY मुझे लगता है बाय करना चाहिए, अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अड़तालीस हज़ार का एसएल ले लीजिए, ठीक है, इस लेवल का एसएल ले लीजिए, बाय करना चाहिए, ठीक है। और 48,700 के आसपास एग्जिट करिए, जा सकता है वहाँ तक। उसके बाद अगर इस चैनल का ब्रेकआउट आता है, इसको ऐसे करके ट्रेड करता है, तो भाई फिर अच्छी तेज़ी है, फिर बढ़िया तेज़ी है, फिर तो मज़ा आ जाएगा तेज़ी करने में। तो BANKNIFTY पे ज़्यादा फोकस रखिए, ठीक है। इसका पैटर्न कुछ एक बार आर एस आई लगाते हैं। ये दोस्तों सॉरी, मेरा डॉगी सो रहा है, उसकी आवाज़ आ रही है। अरे आर एस आई तो भैया वीक ही है, आर एस आई तो भैया कमज़ोर दिख रही है, ठीक है, पर ये सपोर्ट पे है, ठीक है। इन एनी केस अगर ये टिका रहता है अड़तालीस हज़ार के ऊपर तो इसमें बाइंग ही आएगी चार सौ पाँच सौ पॉइंट के लिए। पहला टारगेट 48,500, दूसरा टारगेट 48,700, वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा, ठीक है, वहाँ पे डेफिनेटली प्रॉफिट बुक कर लीजिएगा। बाकी देखते हैं, अगर अड़तालीस पाँच सौ को नहीं क्रॉस कर पाता कल के दिन, कल और परसों दो दिन, दो दिन ये नोट कर लीजिए, अगर नेक्स्ट टू डेज़ में अगर ये 48,500 को नहीं क्रॉस कर पाता भाई इसके टारगेट फिर नीचे के हैं। क्यों, क्या होगा, इधर ये थोड़ा थोड़ा सा थोड़ा थोड़ा सा ऐसे करके हो जाएगी और ये नीचे ठुक जाएगा। मतलब जो ओवरसोल्ड के इंडिकेटर होते हैं ना, कि कैसे पता लगता है, देखिए वो ओवरसोल्ड है, ओवर आप स्टॉकोस्टिक लगा के देखिए, ठीक है, आप मनी फ्लो लगा के देखिए, ठीक है, देन आप विलियमसन लगा के देखिए, देन आप क्या होता है आर एस आई लगा के देखिए। इन चारों चीज़ों को आप लगा के देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि ओवरसोल्ड है, ठीक है। ये जब अपना क्या कहते हैं होना शुरू होते हैं, अपने ओवरसोल्ड उस पर आते हैं, और एक्सट्रीम ओवरसोल्ड भी हो जाता है जब बिल्कुल ही सब कुछ इनका जो जैसे आरएसआई है, अभी थर्टी दिख रही थी वन आवर के चार्ट में, इसके नीचे वो ओवरसोल्ड में एंटर होना चालू हो जाएगी, बट मैं उस पर भी नहीं मानता हूँ, मैं तो ट्वेंटी के नीचे मानता हूँ, बीस के नीचे। तो कई बार आवरली चार्ट पे आपको आर एस आई पंद्रह पंद्रह के आसपास भी दिखेगी, ठीक है। इसमें कुछ आप पी सी आर का भी जोड़ सकते हैं, पर पी सी आर के नाम पे बड़ा क्या कहते हैं झोल चलता है, इसलिए मैं पी सी आर को इतना फॉलो नहीं करता हूँ, देखता ज़रूर हूँ, बट पी सी आर मैनेज किया जा सकता है और आपको जो ट्रेड करना है वो आप कर सकते हो, मतलब बड़े प्लेयर को जो करना है वो कर सकता है। पी सी आर को अच्छे से मैनेज किया जा सकता है दूर की कॉल एंड पुट में बदमाशी करके, ठीक है, ये कई बार देखा है मैंने। तो ये चीज़ों का आप फोकस करिए, क्योंकि ये चीज़ों की लर्निंग लर्निंग है, आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी इन चीज़ों पे, ठीक है। R S I money flow, मैंने वीडियोस बना रखी हैं, अब ठीक है, कोई सीखना चाहता है इधर जाए, ठीक है, ये मेरा चैनल है, यहाँ पे आप जाओगे तो सॉरी ये इधर जाओ, व्यू योर चैनल, भाई तो इधर प्लेलिस्ट में जाइए, ठीक है, प्लेलिस्ट में ये टेक्निकल एनालिसिस एंड स्ट्रेटजीज, इस प्लेलिस्ट को खोलिए, ठीक है। यहाँ पे जो वीडियो खोल के आप देख लेंगे आपको लर्निंग ही मिलने वाली है, ठीक है। ये बिल्कुल बेसिक्स लर्निंग है और ऐसी लर्निंग है कि आपको ए बी सी डी और मार्केट का वो पता लग जाएगा भाई। इसके ऊपर आपकी अपनी प्रैक्टिस है, आप कोई वेबिनार कर लो, कोई सेमिनार कर लो, सीख के आ जाओ, ठीक है। मार्केट क्या है, डायनेमिक है, मार्केट की स्टडीज़ जो है चेंज होती रहती है, मार्केट को आपको भी अपने हिसाब से बदलना पड़ता है। मैं अब वैसा ट्रेडर नहीं हूँ जैसा पिछले से पिछले साल होता था। वहाँ तो मैंने कुछ मेरी चीज़ें ऐसी थी, बोल के बोलता था कि यहाँ से सेल मारो, ठीक है, आंख बंद करके सेल मारो। जो पुराने लोग हैं वो जानते हैं, ठीक है। ये इधर आप जाओगे, जो पुराने लोग हैं वो जानते हैं, ये टॉप 800 800 900 900 पॉइंट का ट्रेड देता था मैं, 800 800 900 900 पॉइंट का, ठीक है। जो ये पुतिन उतिन का जितना भी चल रहा है, now I am not on sell side, be on buy side, ठीक है। और मुझे कोई ये सब यहाँ पे है यार एनालिसिस है, आप इन डेट का ये यहाँ पे आगे 3-4 दिन पहले, ठीक है, ऐसे करके आपको टारगेट मिल जाएंगे। अब मैं वैसा ट्रेडर नहीं हूँ भाई, मैंने चेंज किया अपने आप को, बट बेसिक यही है मेरा, जो मैं आपको बता रहा हूँ, बेसिक की लर्निंग यही है, इन्हीं के ऊपर मैंने चीज़ों को डेवलप। और हो सकता है जो मैं चीज़ आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कल ना चले, आई विल अगेन, मतलब मैं अपने आप को फिर बदलूंगा, ठीक है। जैसे मैंने ज्ञान का आपके साथ डिस्कस किया, वहाँ पे ज्ञान साहब ने सिर्फ लोवेस्ट एंड हाईएस्ट प्राइस की बात की है, बट उसके साथ क्लोजिंग को मैंने ऐड किया है कि अगर क्लोजिंग भी जुड़ जाए तब एक्यूरेसी इसकी 90% बैठती है, अदरवाइज ये 70% ही काम करता है। अब ज्ञान की स्टडी के हिसाब से तो हाई भी ब्रेक होना चाहिए, हाई भी तो आपका फ्राइडे को ही आया था टू सेवन नाइन्टी कुछ, वो भी ब्रेक होना चाहिए, पर क्लोजिंग हमें लोवेस्ट मिली ना, तो वजन किस तरफ ज़्यादा है, ठीक है। तो ये चीज़ें, उम्मीद आपको वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.